दोस्तों आप सभी लोगों के मुबाइल में आप देखते होंगे यहाँ पर एक option आता है उपर के साइड notification में location का आप सोचते कि location बटन का बस यह की काम है location को own करना है या फिर location को बंद करना है लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है आपको आज मैं इस वीडियो में इस location बटन की चा बारे में आपको definitely पता होना चाहिए otherwise आपकी location का misuse हो सकता है कोई और आपको track दोस्तों कर सकता है आपके mobile को तो यदि आप एक mobile चलाते हैं Android mobile चलाते है तो आपको आपके location है इसके बारे में पता होना चाहिए जो चार्ट ट्रिक बताने वाला हूँ इस लिए इस वीडियो चार ultimate hidden cigarette trick के बारे में बताने वाला हूँ जो कि आपके mobile के location बटन में चीपी विया जिसके बारे में आपको definitely पता होना चाहिए अब पहले trick के बारे में जानते है पहले trick दोस्तों क्या है basically पहले trick जो घूम फिर कर आती है वो आती है WhatsApp से related ओके कभी-कभी ऐसा होता है दोस्त आप जाने जाने में उसको जो है okay कर देते हो लेकिन क्या आपका WhatsApp track है WhatsApp के दुआर आपकी location को track किया जा रहा है या नहीं उससे आपको बचना है बचेंगे कैसे आपको एक setting check करने है WhatsApp में आने के बाद आपको क्या करना है यहाँ पर त्रेडोट पर जाना है यहाँ पर आपक सकते हो मेरे मुवाल में बता रहा है you are not sharing live location in any chat okay यानि कि जो आपकी live location है आपने वो किसी के साथ share नहीं के विया किसी भी चैट में अगर यहाँ पर आपकी कोई location share है आपको दिखाएगा delete करने का option देगा तो आप उसको delete कर देना okay otherwise हो सकता है कि कोई आपकी location को track कर रहा हू करेंगे okay यहां पर hold करेंगे दबाई रखेंगे मतलब और यहां पर location वाले सेटिंग में डिरेक्ट आप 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 जाएंगे okay अधरवाइज आप mobile में जाके ढूंडेंगे तो थोड़ा long process रहेगा आप डिरेक्ट इस तरीके से आजाना जैसे मैंने आपको बताया अब यह के पास कोई emergency होगी तो आपका जो mobile होगा वो trusted contact पर आपके location को send कर देगा जब आप अपने वाल से power button को तीन बार continue दबाएंगे तो आप कभी भी किसी भी emergency में हो तो आप जो है उस बंदे के पास अपनी location send कर पाए केवल तीन बार बटन दबाने से power button को तो आपको इसके लि emergency लगा के रखेंगे शैट करके रखेंगे emergency वाले setting में वहाँ पर तीन बार power button दबाते ही आपका mobile उस नंबर पर आपकी location lie location को send कर देगा तो यह setting कुल मिलाकर आपकी ओन होने चाहिए किसी भी emergency situation में यह काम आ सकती है आपके दोस्तों अब दोस्तों बात करेंगे third setting की third setting क्य है दोस्तों यह दोस्तों थोड़ा देखो धिहान से समझने वाली बात है अब जो मैं आपको दोस्तों बताने वाला हूँ ओके यहां पर आपको एक option मिलता है वाइफाई एंड ब्लूटूस शेरिंग चार नंबर की setting जरूर देखना वाइफाई एंड ब्लूटूस शेरिं को बंद भी किया हुआ है तब भी आपके वाली की जो लोकेशन है उसको ट्रैक किया जा रहा है स्कैनी किया जा रहा है ब्लूटूतर वाइफाई के दुवारा तो यदि आप ऐसा नहीं होने देना चाहते अपनी location के साथ privacy चाहते हो तो इसको बंद कर लेना option को आप जो है शेप रहेंगे और आपकी privacy जो है maintain बनी रहेगी अब दोस्तों यह थी है हमारी third number की trick अब दोस्तों बात करेंगे चाहर नंबर की trick की क्या है दोस्तों चाहर डुगल Map में है आप Google Map में जाएंगे और Google Map में जाने जाने के बाद आपको स्सक्रीश हमेशा चेक करनी है कि कहीं आपकी location गूगल मैप के दुवारा तो track नहीं की जा रही है यह कैसे होता है दोस्तों यदि आप एक mail ID दूसरे mail ID दूसरे mail में डालेंगे तो दोनों की location जो है same दिखाएगा यानि कि दोनों का data एक दूसरे के पाह जाता रहेगा तो आपको यहाँ पर आकर यह चैक करना है गूगल मैप के अंदर आकर यहाँ पर जाएंगे profile में यहाँ पर जो mail ID है यह आपकी mail ID ही है क्या अगर आपको लग रहा है यहाँ पर किसी और की mail ID है तो उस mail ID को अपने मुबाइल से हटा देना है और second बात यह है आपको एक चीज़ और चैक करनी है कि यह जो आपकी यहाँ पर दो mail ID है अगर यह किसी और मुबाइल में भी डली हुई है ना ओके तो उस वाले से देने थे चार सेटिंग से बतानी थी आई होप यह वीडियो आपको उच्छे लेगी होगी कुछ नहीं सेक्रों को मिला होगा वीडियो को लाइक करना और ऐसी और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना तो यह ता शुडियो में सुनमस्का दूर्स आपको दिन सुबो